महाकाल की नगरी उजैन में महाकाल जोतर लिंग के अलावा चुरासी महादेव भी स्थापित हैं जिनका अपना-पना अलग महतो है इन चुरासी महादेव के दर्षन करना बेहद लाबकारी होता है आईए जानते हैं इन चुरासी महादेव के महतो एवं इनके इतिहास के बारे में उज्जैन के जैरामदास सनही राम की बगीची के सामने स्थित संगमेश्वर महादेव 84 महादेवों में 69 नंबर के महादेव हैं सकंद पुरान की अनुसार कलिंग देश में सुभावू नाम का एक राजा था कांचीपुर निवासिक शत्रिय दिड़ धनवा की पुत्री विशालाक्षी उसकी पतनी थी उस राजा के प्रती दिन मध्यान में सिर में दर्द हो जाता था तब उसकी रानी ने इस रोग का कारण पूछा राजा ने कहा मेरे साथ चलो मैं महाकाल वन में जाकर तुम्हें इसका कारण बतलाऊँगा तब वे दूसरे दिन महाकाल वन में शिप्रा के तर्द पर आ गए वहां शिप्रा में नील गंगा का संगम है उन्होंने उस संगम स्थान की पूजा की राणी के पूछने पर राजा ने अपनी शिरोवेदना का कारण बतलाते हुए कहा कि मैं पूरु जनम में शुद्र था तुम भी मेरी पत्री होकर शुद्रा थी हमारा एक पापी दुशिल पुत्र था एक समय बारे वर्ष का काल पड़ा तब मैं तुम से और पुत्र से बिछोड़ गया तब मैंने धरम कारिय करने का सोचा प्रंतु मेरा प्रान्त हो गया नरक भोगने के पश्चात मुझे शिप्रा में मतस्य रियोनी प्राप्त हुई तुम पास के जंगल में बाज हुई सूरिय के अशलेशा नक्षत्र में आने पर वर्षा काल में मैंने संगम पर बाहर मुण निकाला तब तुमने आकास से मेरे सिर पर नकों से चोट की और मुझे उठाकर संगमेश्वर के पास ले गई तब मच्वारों ने हम दोनों को मार दिया संग मेशवर के दर्शन से मैं पुने कलिंग देश का राजा बना तुम काची निवासिक शत्रिय राजा की पुत्री हुई इस लिंग के दर्शन से हम राजा रानी हुए तुमने मेरे सिर पर पंजा मारा था मचुवारों ने डंडा मारा था उसे याद कर मेरे सिर में दर्द होता है तब रानी ने कहा संगमेशवर के दर्शन से मुझे पूरु जन्व का समरंग हो आया है संगमेशवर से प्रार्थना है कि अगले जन्व में भी मेरा आपसे वियोग नहीं हो इस परकार दोनों ने अपने राज्य में जाकर सुख का भोग किया संगमेश्वर के दर्शन से पतने पुत्र भाई आदी से वियोग नहीं होता है चार माहा तक संगमेश्वर का दर्शन करने से वह शिव लोग को प्राप्त करता है चुलियासी संगमेश्वर मादेव के नाम से स्वयम भूलिंग प्रसिद्ध है ये माकाल का गण होनों में आते हैं चुलियासी मादेव इनका यात्रा किये जाते हैं और इनका नाम है संगमेश्वर, तो यहाँ पर पाताल गंगा, नील गंगा और शिपरा का तीनों का संगम है, इनका दर्शन करने से बीचड़ावा आजमे मिल जाते हैं, इसलिए इनका नाम संगमेश्वर है, इनका दर्शन करने से कोई अपना बंदू बांदों से इस्ट मि कभी भीचरता नहीं है उसका जन्म जन्मानतर तर मिलन होते रहता है चुरासी महादेवों के महत्व को जानने के लिए और उनके साक्षात दर्शन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और जादा से जादा लाइक वेशेर करें ताकि बाकी लोग भी इसके महत्व और इनकी महता के बारे में जान सकें ओम नमस्षिवाए